नमस्कार दोस्तों oli में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे दसवीं कक्षा के विज्ञान का पाठ नियंत्रण एवं समन्वय, इसका दूसरा भाग। तो आइए एक बार हम देख लेते हैं कि पाठ के पहले भाग में हमने क्या क्या सीखा था। तो सबसे पहले हमने जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय के बारे में पढ़ा। इसी के अंतर्गत हमने देखा कि जंतुओं में तंत्रिका तंत्र कैसे काम करता है। इसके बाद हमने प्रतिवर्ती क्रियाएँ कैसे होती हैं ये देखा था और अंत में थोड़ा बहुत मानव मस्तिष्क के बारे में भी जाना था। तो आइए अब देखते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि पादपों में समन्वय कैसे होता है। जंतुओं के बारे में हम पहले ही देख चुके हैं। हार्मोन क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, ये हम आज देखेंगे और इसके साथ साथ ये भी देखेंगे कि हार्मोन की सहायता से पादपों और जंतुओं में रासायनिक समन्वय कैसे होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला विषय जो है पादपों में समन्वय। तो पादपों द्वारा दिखाए जाने वाली गतियाँ जो हैं, इसको हम दो अलग अलग तरीकों से समझ सकते हैं। और इनमें जो पहला तरीका है, वो है वृद्धि पर आश्रित गतियाँ। आप देख सकते हैं, जैसे एक उदाहरण मैं आपको देता हूँ, ये होगा बीज का अंकुरित होना। यहाँ पर आपने ध्यान दिया होगा, जब भी कोई बीज अंकुरित होता है किसी पादप का तो उसकी जो जड़ें होती हैं, वो नीचे की तरफ़ उगती हैं और जो तना होता है, वो ऊपर की तरफ़ उगता है। लेकिन ये एक चीज़ है कि जैसे जैसे पौधा बड़ा होता है, एक समय के बाद उसकी वृद्धि रुक जाएगी क्योंकि वो उतना ही बड़ा हो सकता है और उसकी वृद्धि रुकने के बाद ये वाली जो गति है, जो भी जड़ का नीचे की तरफ़ उगना या तने का ऊपर की तरफ़ उगना, ये रुक जाएगा। तो वृद्धि रुकने के साथ साथ ये वाली जो गतियाँ हैं, ये भी रुक जाती हैं। इसी प्रकार से एक दूसरे प्रकार की गतियाँ जो पादप दिखाते हैं, वो वृद्धि से मुक्त होती हैं। इस पौधे को तो आप सबने देखा ही होगा। ये छुईमुई का पौधा है, इसको अंग्रेज़ी में टच मी not भी कहा जाता है। इसको छूने पर इसकी पत्तियाँ मुरझा जाती हैं और ये जो स्पर्श के प्रति अनुक्रिया है, ये किसी भी तरह से इस पादप की वृद्धि पर निर्भर नहीं करती है। तो आइए अब छुईमुई द्वारा दिखाए जाने वाली इसी तत्काल अनुक्रिया को हम लोग थोड़ा गौर से देखते हैं। साथ ही इसकी तुलना हम जंतुओं के साथ करते हैं। जंतु जो प्रतिवर्ती क्रियाएँ दिखाते हैं, जिसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, उसके साथ थोड़ी तुलना करते हैं। सबसे पहला मुख्य अंतर जो शायद आप देख सकते हैं वो यही होगा कि जंतुओं में तंत्रिकाएँ और पेशियाँ होती हैं, लेकिन पादपों में इस प्रकार का कुछ भी नहीं होता है। इसके बावजूद ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है कि जंतुओं की तरह पादपों में भी एक कोशिका से दूसरी तक सूचना का संचार होता ही है।
हालाँकि जंतुओं में प्रोटीन की मदद से कोशिकाएँ आकार बदलती हैं और इसको मुमकिन करती हैं। पादपों में प्रोटीन तो नहीं होते, लेकिन कोशिकाएँ जो जल का स्तर होता है अपने अंदर, उसका उसकी मात्रा में बदलाव लाती हैं, पानी की मात्रा में, और उसके हिसाब से अपना आकार बदलती हैं और सूचना का संचार होता है। तो दोस्तों, हमने अभी पादपों की वृद्धि से मुक्त गति के बारे में जाना। आइए अब एक बार वृद्धि के कारण होने वाली गतियों को भी थोड़ा विस्तार से जान लेते हैं। तो कुछ पादप आपने इस प्रकार के देखे होंगे, ऐसे या इस प्रकार के, जो किसी न किसी आधार का सहारा लेते हैं उगने के लिए। तो इनका जो हिस्सा आधार को चारों ओर से जकड़ कर रखता है, जैसे यहाँ इस हिस्से ने आधार को जकड़ के रखा है या ये पौधे ने आधार को जकड़ के रखा है, ये जो हिस्सा आधार को जकड़ता है उसका सहारा लेता है, इसको हम अंग्रेजी में टेंड्रिल कहते हैं, हिंदी में प्रतान कहते हैं। ये जो प्रतान का हिस्सा जो आधार से दूर है, ये काफ़ी जल्दी वृद्धि करता है और ये देखकर हमें ऐसा लगता है जैसे जो पौधा है, जो पूरा का पूरा पौधा है, वो ही इस आधार के ऊपर एक तरह से गति कर रहा है। तो ये भी वृद्धि के कारण एक गति का उदाहरण है। सूरजमुखी के फूल तो हम सबने देखे ही होंगे, जो सूरज की किरणों की तरफ अपना रुख करते हैं। उसी तरह से ये पौधा भी आप ध्यान से इसको देखें तो ये भी सूरज की तरफ अपना रुख कर रहा है। इसी तरह से हम देख सकते हैं कि प्रकाश ही नहीं बल्कि गुरुत्व, जल और रसायन भी अलग-अलग तरह के जो होते हैं वो पादपों को अनुवर्तन गतियां दिखाने पर मजबूर करते हैं। कई बार पादप का एक हिस्सा इस पर्यावरणीय प्रेरण की ओर जो है वो गति करता है, इसको हम धनात्मक गति कहते हैं, और जो दूसरा हिस्सा होता है वो इससे दूर गति करता है, जिसको हम ऋणात्मक गति कहते हैं। प्रेरण के हिसाब से इन सभी गतियों को हम प्रकाशानुवर्तन, गुरुत्वानुवर्तन, जलानुवर्तन और रसायनानुवर्तन कहते हैं। ये सारी जो अनुवर्तन गतियां हैं, जैसे मैंने आपको बताया, ये धनात्मक भी होती हैं, ऋणात्मक भी होती हैं। एक ही पौधे के दो अलग-अलग हिस्से एक साथ धनात्मक और ऋणात्मक अनुवर्तन गतियां दिखा सकते हैं। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि हार्मोन क्या होते हैं। ये शब्द हो सकता है आपने पहले कभी सुना होगा। तो जंतुओं में कोशिकाओं के बीच सूचना के संचार में विद्युत आवेग का जो काम होता है, इसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। हमने थोड़ा बहुत इसके बारे में जाना था पहले भाग में। लेकिन इसके साथ ही एक दूसरे तरीके से भी सूचना का आदान प्रदान होता है और ये जो दूसरा तरीका है ये रासायनिक यौगिकों के ज़रिए होता है। इन्हीं रासायनिक यौगिकों को हम हार्मोन कहते हैं। ये जो हार्मोन होते हैं ये शरीर में एक स्थान पर बनते हैं, लेकिन विसरण द्वारा अपने क्रिया क्षेत्र तक पहुंचते हैं।
तो दोस्तों, हार्मोन केवल जंतुओं के शरीर में ही नहीं पाए जाते, ये पादपों में भी पाए जाते हैं। और पादपों में हार्मोन का मुख्य तौर पर वृद्धि को नियंत्रण रखने का ही एक काम होता है। तो इसी तरह से ये तीन हार्मोन हैं, पादप हार्मोन हैं, जिनके नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऑक्सिन, जिबरेलिन और साइटोकाइनिन। ये जो तीन हार्मोन है, पादप हार्मोन है, ये वृद्धि में सहायता करते हैं। और इसके साथ साथ एक और हार्मोन है जिसका नाम है एब्सिसिक एसिड, ये पत्तियों के मुरझाने में सहायक है और इसी तरह से ये पादप की वृद्धि रोकने का काम करता है। तो जंतुओं में हार्मोन का काम समझने से पहले मैं आप सबसे एक सवाल पूछना चाहूँगा कि आपके सामने जब कोई विकट परिस्थिति आ जाए तो आपके सामने क्या विकल्प होते हैं? आप इस पर थोड़ा सोचेंगे तो आपको यही ध्यान में आएगा कि आपके पास केवल दो ही रास्ते होते हैं। या तो आप मुश्किल से लड़ सकते हैं, उसका डटकर सामना कर सकते हैं, या एक दूसरा रास्ता आपके पास ये होगा कि आप उससे डर जाएँ और उससे पीछे हटकर भाग जाएँ। हम में से कुछ लोग हो सकता है पहला विकल्प चुनेंगे, उससे लड़ेंगे। कुछ लोग हो सकता है दूसरा विकल्प चुनेंगे, शायद चुनौती से डरकर भाग जाएँगे। लेकिन ऐसे में ये सवाल फिर से उठता है कि इसमें हम क्या निर्णय लेंगे, ये कैसे तय होता है? तो दोस्तों, ये काफ़ी आसान चीज़ है असली में। हमारे शरीर में एक हार्मोन है जो ये नियंत्रित करता है। इस हार्मोन का नाम है एड्रेनलिन। ये जो एड्रेनलिन हार्मोन है, ये अधिवृक्क ग्रंथि यानी एड्रिनल ग्लैंड्स द्वारा स्रावित है और ये हमारे रक्त में मिलकर हमारे पूरे शरीर में प्रवाहित हो जाता है। और इसी के कारण आप देखते होंगे कि जब भी आप कोई विकट परिस्थिति या विषम परिस्थिति का सामना करते हैं तो आपकी सांस फूल जाती है या आपके दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है। ये भी एड्रेनलिन का ही एक प्रभाव है। तो हमने देखा कि किस तरह अनुक्रिया को अंजाम देने के लिए हमारे शरीर में तंत्रिका तंत्र तो होता ही है, लेकिन इसके साथ साथ एक दूसरा तरीका रासायनिक समन्वय का भी है, जो कि हार्मोन की मदद से होता है। इन्हीं हार्मोन को बनाने के लिए हमारे शरीर में कई सारी ग्रंथियाँ हैं। इन सब ग्रंथियों को हम अंतःस्रावी ग्रंथियाँ अंग्रेजी में एंडोक्राइन ग्लैंड्स कहते हैं। तो दोस्तों, इस चित्र में आप मानव शरीर की प्रमुख अंतःस्रावी ग्रंथियाँ यानी एंडोक्राइन ग्लैंड्स देख सकते हैं। जिस अधिवृक्क ग्रंथि के बारे में मैं अभी बात कर रहा था वो हमारे गुर्दे के ऊपर यानी हमारी किडनी के ऊपर यहाँ पे स्थित है, ये आप देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों, मानव शरीर में कुछ और हार्मोन पर चर्चा करते हैं। घर में आपने इस प्रकार के नमक के पैकेट देखे ही होंगे। इस पे ये जो iodized शब्द है, मैं इस पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा।
है, नमक में iodine क्यों होना चाहिए? हम ऐसे iodized नमक ही क्यों लें, हम कोई सादा नमक क्यों ना ले लें? ये एक सवाल शायद सबके मन में उठता ही होगा। तो इसका भी जो कारण है वो यही है कि हमारे शरीर में थायरॉक्सिन नाम का एक हार्मोन होता है जो कि अवटु ग्रंथि यानी थायराइड ग्लैंड द्वारा बनाया जाता है और इसे बनाने के लिए iodine की ज़रूरत होती है। मतलब थायराइड ग्लैंड को जब थायरॉक्सिन बनाना होता है तो उसको iodine की ज़रूरत होती है। iodine की कमी जब हमारे शरीर में हो जाती है तो इससे थायरॉक्सिन का जो स्तर है हमारे शरीर में उसमें थोड़ा असंतुलन आता है। जब इसमें असंतुलन आता है तो हम goitre नामक एक बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं, जो कि काफ़ी भयावह रोग है। इस तरह से दिखता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी गर्दन जो है वो फूल सकती है। इसी प्रकार से हमारे मस्तिष्क में पीयूष ग्रंथि मौजूद है और ये जो पीयूष ग्रंथि है ये वृद्धि हार्मोन बनाती है। इस वृद्धि हार्मोन के असंतुलन से लंबाई में विकार उत्पन्न हो सकता है। जैसे ये आप देख सकते हैं, ये एक सामान्य व्यक्ति है, ये वो व्यक्ति है जिसमें शायद वृद्धि हार्मोन की कमी है जिसके कारण ये बौना हो गया है, और ये शायद एक व्यक्ति है जिसमें वृद्धि हार्मोन का ज़रूरत से ज़्यादा संचार है, ज़रूरत से ज़्यादा निर्माण है और इसके कारण ये व्यक्ति अत्यधिक लंबा हो गया है। इसको हम अंग्रेज़ी में giant भी कह सकते हैं। ऐसे ही दो और हार्मोन हैं जो यौवन आरंभ में हमारे हमारे शरीर में स्रावित होते हैं। लड़कों में टेस्टोस्टेरोन और लड़कियों में एस्ट्रोजन का स्रावण होता है। दोस्तों, आपने अपने आसपास कभी किसी को इस तरह की मशीन का इस्तेमाल करते हुए देखा ही होगा, किसी बड़े को। इसके साथ साथ कभी आपने लोगों से सुना होगा कि वो बोल रहे हैं उन्हें शुगर है या उन्हें diabetes है, मधुमेह है, इन लोगों को मीठा खाने के सेवन से वर्जित रहना होता है। दरअसल ये जो मधुमेह नामक रोग है इसका कारण भी एक हार्मोन का असंतुलन ही है। ये जो इंसुलिन नाम का हार्मोन है हमारे पैंक्रियास यानी अग्न्याशय में बनता है। इसके असंतुलन से हमें मधुमेह रोग हो सकता है। तो दोस्तों, ये सूची मैंने आप सबके लिए तैयार की है। इसमें अलग-अलग ग्रंथियों द्वारा निर्मित हार्मोन को आप देख सकते हैं, जो भी नाम है आपको मिल जाएंगे और ये आपकी परीक्षा के लिए आपको काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, एक बार देखते हैं कि आज के पाठ का सार क्या है, आज हमने क्या-क्या सीखा है। तो सबसे पहले हमने देखा कि पादप दो प्रकार की गतियां दर्शाते हैं जो कि वृद्धि पर आश्रित होती हैं और वृद्धि से मुक्त होती हैं। पर्यावरण के प्रेरण से पादप धनात्मक और ऋणात्मक दो प्रकार की अनुवर्तन गतियां दर्शाते हैं। हार्मोन क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, हमने ये सीखा। कुछ पादप हार्मोन के बारे में जाना। जंतुओं में अनुक्रिया के लिए तंत्रिका तंत्र के साथ साथ हार्मोन द्वारा रासायनिक समन्वय भी होता है, हमने ये भी देखा। इसके साथ साथ हमारे शरीर में अंतःस्रावी ग्रंथियां यानी एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं जो हार्मोन निर्मित करती हैं। हार्मोन हमारे रक्त द्वारा इच्छित प्रभाव पाने के लिए गति करते हैं। और अंत में हमने देखा कि हमारे शरीर में हार्मोन का स्तर असंतुलित होने पर हम अलग-अलग रोग से पीड़ित भी हो सकते हैं।
तो धन्यवाद दोस्तों, आपको अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर करें। कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लगा। इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो O L I N S S I I T B को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।